phasal kise kahate hai? तो अगर भोजन की प्राप्ति या व्यवसाय के उद्देश्य से जब एक ही प्रकार के पौधों को बड़े पैमाने पर उगाया जाता है या बहुत ज़्यादा उगाया जाता है तो उसे फसल कहते हैं। फसल जो होते हैं वह मौसम के आधार पर तीन प्रकार के होते हैं। जैसे कुछ फसल गर्मी में बोए जाते हैं, कुछ ठंडी के मौसम में बोए जाते हैं, कुछ बरसात में बोए जाते हैं। तो इस प्रकार तीन प्रकार के फसल भी होते हैं। जैसे खरीफ की फसल, खरीफ की फसल जो जून जुलाई महीने में बोई जाती है और अक्टूबर नवंबर में काट ली जाती है, वे फसलें खरीफ की फसल कहलाती हैं। जैसे धान, मक्का, कपास, गन्ना तथा बाजरा इत्यादि। रबी की फसलें, तो जो रबी की फसलें होती हैं वह अक्टूबर नवंबर महीने में बोई जाती हैं, यानी ठंडी में बोई जाती हैं तथा मार्च अप्रैल में काटी जाती हैं, उसे रबी की फसल कहते हैं। जैसे गेहूँ, सरसों, चना, मटर, आलू इत्यादि। उसी प्रकार जायद की phasal kise kahate hai? तो वे फसलें या वे फसल जो मार्च से लेकर जून के महीने के बीच में बोई जाती हैं उसे जायद फसल कहते हैं। या अगर जो फसल रबी और खरीफ के बीच में बोई जाती हैं वे जायद फसल कहलाते हैं। जैसे मक्का, तरबूज, खीरा इत्यादि।